नमस्कार प्यारे बच्चों, स्वागत है आपका हमारे चैनल budding teachers guide पर। बच्चों, आज हम करेंगे कक्षा नौ पाठ ग्यारह niti ke dohe. तो बच्चों देखते हैं ये दोहे जो हैं हम पढ़ेंगे, इसकी हम क्या करेंगे आज सप्रसंग व्याख्या करेंगे दोहों की। तो पहला दोहा है, रहीमन धागा प्रेम का मत तोड़ियो चटकाए, टूटे से फिर ना मिले, मिले गांठ परी जाए। तो यहाँ पे इस इसमें प्रसंग आपने इस दोहे का प्रसंग इस तरह से लिखना है कि प्रस्तुत पद्यांश हमारी हिंदी की पाठ्य पुस्तक नव भारती में संकलित niti ke dohe से लिया गया है। इसके रचयिता रहीम जी हैं। ठीक है, इसके रचयिता कौन है? रहीम जी हैं। रहीम जी जी द्वारा लिखा हुआ है। आप प्रसंग में इस तरह से भी लिख सकते हो, प्रस्तुत दोहा हमारी हिंदी की पाठ्य पुस्तक नव भारती में संकलित niti ke dohe से लिया गया है, इसके रचयिता रहीम जी हैं। तो इस इस प्रकार से भी आप प्रसंग लिख सकते हो, पद्यांश की जगह आप दोहा लिख सकते हो। उसके बाद संदर्भ में आप लिखोगे, इसमें कवि ने बताया है कि प्रेम का संबंध अत्यंत कोमल होता है। मतलब कवि ने इस, इसमें किसके बारे में बताया है? प्रेम के संबंध के बारे में बताया है। तो व्याख्या आप इस तरह से लिखोगे कि इसमें जो है कवि, इसमें जो रहीम जी हैं वो क्या कह रहे हैं? रहीम जी कहते हैं कि प्रेम का बंधन किसी धागे के समान होता है, इसलिए इस धागे को कभी भी चटकाकर नहीं तोड़ना चाहिए। प्रेम का संबंध टूट जाने पर फिर नहीं जुड़ता। कहने का तात्पर्य ये है कि प्रेम का बंधन बहुत नाजुक होता है, उसे कभी भी बिना किसी मजबूत कारण के नहीं तोड़ना चाहिए, क्योंकि जब कोई धागा एक बार टूट जाता है तो फिर उसे जोड़ा नहीं जा सकता। टूटे हुए धागे को जोड़ने की कोशिश में उस धागे में गांठ पड़ जाती है। उसी प्रकार किसी से रिश्ता जब एक बार टूट जाता है तो फिर उस रिश्ते को दोबारा पहले की तरह जोड़ा नहीं जा सकता। बहुत ही सिंपल व्याख्या है। I hope ये एक बार रीडिंग करने से ही आपको समझ में आ गई होगी। फिर भी मैं आपको थोड़ा सा एक्सप्लेन कर देती हूँ कि इसमें रहीम जी ने क्या कहा है। प्रेम के संबंध के बारे में बताया है कि रहीम जी कहते हैं कि जो प्रेम का बंधन होता है उससे उस उन्होंने उसको कंपेयर किया, एक धागे से कंपेयर किया हुआ है कि जो प्रेम का बंधन कैसा होता है, एक धागे की तरह होता है, इसलिए जो प्रेम का धागा कभी भी चटका कर नहीं तोड़ना चाहिए। ठीक है, अब यहाँ पे रहीम जी कह रहे हैं कि कभी भी प्रेम के धागे को झटका देकर मतलब कभी भी नहीं तोड़ना चाहिए, मतलब प्रेम का संबंध जो है होता है कभी भी बिना किसी ठोस कारण के नहीं तोड़ना चाहिए। ठीक है, प्रेम का संबंध टूट जाने पर फिर नहीं जुड़ता है। कि यहाँ पे उन्होंने कंपेयर किया है धागे के साथ, तो वे कह रहे हैं कि जिस प्रकार से यदि हम धागे को चटकाकर तोड़ देते हैं तो उस ज, तो फिर यदि उस धागे को हम दोबारा से जोड़ने का प्रयास करते हैं तो वह, वह उस धागे को जोड़ने का प्रयास करेंगे तो उसमें क्या पड़ जाएगी, गांठ पड़ जाएगी। तो उसी प्रकार से यहाँ पे रहीम जी कह रहे हैं कि हमें जो प्रेम का संबंध होता है, जो हमें प्यार का जो कोई भी रिश्ता होता है, उसे हमें कभी भी बिना सोचे समझे या बिना ठोस कारण के नहीं तोड़ना चाहिए, क्योंकि यदि हम उसे तोड़ देते हैं और बाद में हमें इस बात का पछतावा होता है और बाद में यदि हम उसे उन उस प्रेम संबंध को या उस प्या, प्या, प्रेम प्यार भरे रिश्ते को यदि जोड़ने का प्रयास करेंगे तो उसमें दरार पड़ जाती है। कहने का भाव ये है कि वह रिश्ता जो है वो पहले की तरह नहीं रहता है। जिस प्रकार से एक धागे में गांठ पड़ जाती है, यदि हम उसे जोड़ने का प्रयास करते हैं, उसी प्रकार से यदि हम प्रेम संबंध टूट जाने के बाद यदि हम उसे जोड़ने का प्रयास करेंगे तो उसमें भी दरार पड़ जाती है, वह रिश्ता पहले की जैसा नहीं रह जाता है। फिर आप विशेष में लिखोगे कि प्रेम का संबंध मन के भावों से होता है, ते अतः इन्हें अतः इन भावों को ठेस नहीं पहुंचानी चाहिए। मतलब जो प्रेम का संबंध होता है क्या होता है, मन के भावों से होता है, मन के जो भाव होते हैं उससे जुड़ा हुआ होता है, इसलिए हमें कभी भी बिना सोचे समझे इन भावों को ठेस नहीं पहुंचानी चाहिए। दूसरा दोहा देखते हैं। क्षमा बड़न को चाहिए छोटन को उत्पात, का रहीमन हरि को, को घटियो जो भृगु मारी लात। तो प्रसंग आपने पहले की तरह ही लिखना है। प्रस्तुत पद्यांश या दोहा हमारी हिंदी की पाठ्य पुस्तक नव भारती में संकलित niti ke dohe से लिया गया है। इसके रचयिता रहीम जी हैं। संदर्भ में आप लिखोगे कि दोहे में रहीम जी बताते हैं कि बड़े लोगों को बड़प्पन छोटे लोगों को क्षमा कर देने में, कि बड़े लोगों का जो बड़प्पन है वो क्या है, छोटे लोगों को क्षमा कर देने में, कि यदि कोई छोटा व्यक्ति, छोटे लोग जो होते हैं यदि वो आ, कोई गलती कर भी देते हैं तो बड़े लोगों का बड़प्पन किस में होता है, क्षमा कर देने में ही बड़े लोगों का क्या होता है, बड़प्पन होता है। ठीक है, तो व्याख्या आपने इस तरह से लिखनी है कि रहीम जी इस दोहे में क्या कह रहे हैं कि रहीम जी कहते हैं कि बड़ों के भीतर क्षमा का भाव होना चाहिए, छोटे लोगों को ही शरारत से भरा व्यवहार शोभा देता है। जिस प्रकार क्रोधित भृगु ऋषि ने विष्णु की छाती पर लात मारी, परंतु फिर भी विष्णु जी को क्रोध नहीं आया, बल्कि उन्होंने अपनी गलती के लिए क्षमा मांगी। इससे उनके बड़प्पन में किसी प्रकार की कोई कमी नहीं आई, बल्कि उनकी महानता और अधिक बढ़ गई। तो यहाँ पे रहीम जी कह रहे हैं कि उन्होंने बड़े लोगों के बड़प्पन के बारे में बताया हुआ है और वो कह रहे हैं कि जो बड़े लोग होते हैं उनमें क्या होता है, बड़े लोग मतलब जिनमें बड़प्पन, बड़े लोग मतलब जिनमें बड़प्पन का भाव होता है, ठीक है, कि उनमें क्या होता है, क्षमा जो क्षमा माफ करना उनका एक भाव हो, उनमें भाव एक गुण होता है, ठीक है, कि छोटे और जो छोटे लोग होते हैं, छोटे लोगों को ही शरारत से भरा व्यवहार शोभा देता है, छोटे लोग जो होते हैं उनको ही शरारत भरा व्यवहार शोभा देता है, ठीक है। जिस प्रकार क्रोधित भृगु ऋषि की यहाँ पे बात की गई है, किसी कारणवश भृगु ऋषि जो थे वो क्रोधित हो उठे थे और उन्होंने आकर विष्णु की छाती पर जाकर उन्होंने लात मारी थी, परंतु जो विष्णु भगवान जो थे उनको बिल्कुल भी क्रोध नहीं आया था, बल्कि उन्होंने भृगु ऋषि से हम पूछा था कहीं आपको चोट तो नहीं आई। तो इसलिए इसलिए यहाँ पे कहा जाए, इससे इसलिए यदि विष्णु भगवान ने मतलब भृगु ऋषि से यह पूछा और उन्हें बिल्कुल भी क्रोध नहीं आया, तो इससे क्या हुआ, उनके बड़प्पन में किसी भी प्रकार की कमी नहीं, उनके बड़प्पन में किसी भी प्रकार की कोई कमी नहीं आई, बल्कि उनकी महानता और अधिक बढ़ गई। जब उन्होंने इस तरह से भृगु ऋषि से कहा तो भृगु ऋषि को अपनी गलती का क्या हुआ, एहसास हुआ और उन, उन्हें अपनी गलती का एहसास हो गया। तो इससे आ, क्या था कि विष्णु भगवान की जो महानता थी वो और अधिक बढ़ गई थी। तो यहाँ पे रहीम जी ने यही बताया हुआ है कि बड़े लोगों जो बड़प्पन का भाव जो होता है वो कैसे होता है, क्षमा कर देने में ही, मतलब बड़े लोगों में बड़प्पन का भाव होता है और शरारत भरा व्यवहार छोटों को ही शोभा करता है। और बड़े लोग बड़प्पन में किस प्रकार से यदि यदि यहाँ पे फिर उन्होंने उदाहरण दिया हुआ है कि जिस प्रकार से एक बार भृगु ऋषि ने श्री भगवान विष्णु को लात मारी थी, लेकिन इससे उनके बड़प्पन में किसी प्रकार के मतलब उनको क्रोध नहीं आया था। तो इससे उन्होंने पूछा था भृगु ऋषि को कि कहीं आपको चोट तो नहीं आई, तो इसलिए इस ये बात सुनकर भृगु ऋषि को अपनी गलती का एहसास हो गया। तो इससे क्या हुआ, इस घटना से क्या हुआ कि उनके भगवान विष्णु के बड़प्पन में किसी प्रकार की कोई नहीं कमी नहीं आई, बल्कि उनकी महानता और अधिक बढ़ गई। विशेष में आप लिखोगे क्षमा बड़ों को शोभा देती है और छोटों को शरारत भरा व्यवहार। ठीक है, तीसरा दोहा है, दीर्घ सांस ना लेही दुख सु साही ना भूली, दई दई क्यों करतू है दई दई सु कबूली। तो इसमें प्रसंग आपने पहले की तरह ही लिखना है। प्रस्तुत पद्यांश या दोहा हमारी हिंदी की पाठ्य पुस्तक नव भारती में संकलित niti ke dohe से लिया गया है। इसके रचयिता बिहारी जी हैं। ऊपर वाले जो हमने दो पढ़े वो उसके रचयिता कौन थे, रहीम जी, मतलब उन, उसके कवि रहीम जी थे, लेकिन इस वाले दोहे के कवि जो हैं बिहारी जी हैं। ये दोहा बिहारी जी द्वारा रचित है। तो संदर्भ में आप लिखोगे कि इसमें कवि ने मनुष्य को सुख दुख में एक समान रहने की प्रेरणा दी है। इस दोहे के माध्यम से कवि ने क्या, कवि क्या कहना चाहते हैं कि मनुष्य को चाहे सुख हो चाहे दुख हो, एक जैसे रहने का उन्होंने यहाँ पे कहा हुआ, एक जैसा रहने की प्रेरणा दी हुई है। ठीक है, तो व्याख्या देखते हैं। व्याख्या आपने इस तरह से लिखनी है कि कवि कहते हैं कि दुख में लंबी आहें नहीं भरनी चाहिए और सुख में मगन होकर ईश्वर को नहीं भूलना चाहिए। अगर अब दुख आ ही गया है तो हाय हाय क्यों करता है, जो ईश्वर ने दिया है उसे स्वीकार कर, तभी तुझे सुख मिल सकता है। तो यहाँ पे कवि जो है बिहारी जो है वो कहना चाहते हैं कि हमें कभी भी दुख में लंबी आहें नहीं बननी चाहिए। मतलब दुख में और अधिक दुख नहीं, दुखी नहीं होना चाहिए। और कभी भी जब अधिक सुख आ जाए तो सुख में मगन होके, सुख में ही लीन होके हमें कभी भी ईश्वर को नहीं भूलना चाहिए। अगर फिर आगे कवि कह रहे हैं कि अगर अब दुख आ ही गया है, कि यदि आपके जीवन में दुख आ ही गया है तो हाय हाय नहीं क्यों करता है, मतलब उस दुख को लेकर ही क्यों तू बैठ गया है, जो ईश्वर ने दिया है उसे स्वीकार कर, तभी तुझे सुख मिल सकता है। और आगे बिहारी जी कह रहे हैं कि अगर तुम्हारे जीवन में दुख आ ही गया है तो उसमें दुखी होने के बजाय तुम, तुम्हें जो ईश्वर ने दिया है उसे तुम स्वीकार कर लो और उसी से तुम्हें सुख की प्राप्ति हो सकती है। विशेष में आप लिखोगे सुख दुख में एक जैसा रहना चाहिए। मतलब यहाँ पे कवि जो है वो कह रहे हैं चाहे सुख हो चाहे दुख हो, सुख दुख में एक जैसा ही रहना चाहिए। सुख आने पर हमें ईश्वर को नहीं भूलना चाहिए और दुख आने पर और अधिक दुखी नहीं होना चाहिए। ठीक है। फोर्थ इसमें पद्या दोहा जो है वो इस प्रकार से है। नर की अरु नल नीर की गति एक करी जोई, जैतो नीचो हवा चले तैतो ऊंचो होई। तो प्रसंग आपने पहले की तरह ही लिखना है। प्रस्तुत पद्यांश या दोहा हमारी हिंदी की पाठ्यपुस्तक नव भारती में संकलित नीति के दोहे से लिया गया है। इसके रचयिता बिहारी जी हैं। जो थर्ड वाला दोहा था वह भी बिहारी जी द्वारा रचित था और ये वाला दोहा भी बिहारी जी द्वारा रचित है। तो संदर्भ में आप लिखोगे इसमें कवि ने नम्रता के महत्व को दर्शाया है। ठीक है, विनम्र जो स्वभाव है उसके महत्व को यहाँ पे दर्शाया गया है। व्याख्या देखते हैं। कवि कहते हैं कि मनुष्य की तथा नल के पानी की दशा एक जैसी होती है। ये दोनों जितना नीचे होकर चलते हैं उतना ही ऊंचा उठते हैं। ठीक है, यहाँ पे कवि ने कंपेयर किया हुआ है मनुष्य की दशा को नल के पानी के साथ। ठीक है, तो यहाँ पे कह रहे हैं कि जो मनुष्य की दशा, मनुष्य है वह और जो नल के पानी, नल का पानी है उसकी दशा एक जैसी ही होती है, क्योंकि यह दोनों जितना नीचे होकर चलते हैं उतना ही ऊंचा उठते हैं। ठीक है, कि यहाँ पे कवि कह रहे हैं कि जितना भाव ये है कि जल धरती के जितने नीचे से आता है उतना ही उसे ऊंचा चढ़ना पड़ता है। इसी प्रकार से मनुष्य जितना विनम्र होकर व्यवहार करता है उतना ही ऊंचा उठता है, अर्थात मान सम्मान का अधिकारी बनता है। तो यहाँ पे कवि क्या कहना चाहते हैं, कवि कहना चाहते हैं कि मनुष्य और नल की दशा एक जैसी, नल के पानी की दशा एक जैसी है, क्योंकि यदि दोनों नीचा होकर चलेंगे उतना ही ऊंचा उठेंगे। फिर उन्होंने बताया हुआ है कि किस प्रकार की, जिस प्रकार से यदि मनुष्य विनम्र व्यवहार करेगा उससे क्या होगा, उसको मान सम्मान की प्राप्ति होगी। तो उसी प्रकार से कि जो जल है, जो पानी है, वो धरती के जितने नीचे से होकर, जितने नीचे से नीचे से आएगा उतना ही उसे क्या करना पड़ेगा, ऊपर की ओर चढ़ना पड़ेगा। तो इसलिए यहाँ पे कवि ने कहा है कि मनुष्य और नल के पानी की दशा एक जैसी है, क्योंकि ये जितना नीचे होकर चलेंगे उतना ही ऊंचा उठेंगे। जिस मतलब कि मनुष्य जितना विनम्र व्यवहार करेगा, जितना अच्छा व्यवहार करेगा, वो उतना ही मान सम्मान का अधिकारी बनेगा। ठीक है, और विशेष में आप लिखो कि मनुष्य को विनम्र व्यवहार करना चाहिए। तो इस दो, दोहे के माध्यम से जो बिहारी जो बिहारी जी हैं वो कहना चाहते हैं कि मनुष्य को कैसा व्यवहार करना चाहिए, विनम्र व्यवहार करना चाहिए। यदि वह विनम्र व्यवहार करेगा तभी वह मान सम्मान का अधिकारी बनेगा। अगला दोहा देखते हैं। सुरसती के भंडार की बड़ी अपूर्व बात, ज्यों खर्चे त्यों त्यों बड़े, बिन खर्चे मिट जाए। ठीक है, बिन खर्चे बिन खर्चे घटी जात या मिट जाए। ठीक है, इस प्रकार से आप इसको देखोगे तो उसके बाद प्रसंग आप एक जैसा ही लिखोगे, बट इसलिए प्रसंग हम बार बार रिपीट कर रही हूँ मैं क्योंकि इसके जो कवि हैं वो अलग अलग हैं। तो यहाँ पे जो कवि हैं, यहाँ पे फिर आप प्रसंग इस तरह से लिखोगे कि प्रस्तुत पद्यांश या दोहा हमारी हिंदी की पाठ्य पुस्तक न भारती में संकलित niti ke dohe से लिया गया है। इसके रचयिता vrind जी हैं। ठीक है, पहले हमने जो दोहे दो दोहे पढ़े वो रहीम जी द्वारा रचित थे, फिर हमने अगले जो दो दोहे पढ़े वो बिहारी जी द्वारा रचित थी। अब ये वाला दोहा जो है वो vrind जी द्वारा रचित है, इसके कवि जो हैं vrind जी हैं। तो संदर्भ इसमें बताया गया है कि विद्या रूपी धन जितना खर्च किया जाए उतना ही बढ़ता है। तो यहाँ पे जो विद्या रूपी धन है उसके बारे में यहाँ पे बताया गया है इस दोहे में। तो कवि जो है व्याख्या देखते हैं। कवि कहता है कि विद्या के भंडार की बड़ी अनोखी बात है, जैसे जैसे खर्च किया जाता है वैसे वैसे बढ़ता जाता है और न खर्च करने से कम हो जाता है। तो यहाँ पे बड़ी सिंपल सी बात यहाँ पे vrind जी ने कही है। यहाँ पे ये कहना कवि जो है वो कहना चाहते हैं कि जो विद्या रूपी भंडार है, जो हमारे पास विद्या रूपी भंडार है, इसकी एक बहुत अनोखी बात है। ठीक है, बड़ी ही अपूर्व, बड़ी ही अनोखी बात है। वह ये है कि जितना हमारे पास ज्ञान है, जितना भी हमारे पास ज्ञान है, विद्या का भंडार है, जितना भी हमने ज्ञान इकट्ठा किया हुआ है, यदि इसको हम बांटते चले गए, बांटते चले गए, मतलब इस ज्ञान को यदि हम बांट रहे हैं, बांट रहे हैं, दूसरों तक पहुंचा रहे हैं, पहुंचा रहे हैं, तो ये जो हमारा ज्ञान है ये और अधिक बढ़ता जाएगा। किंतु यदि जो हमारे पास ज्ञान का भंडार है इसको हम अपने तक ही सीमित रखेंगे तो ये खर्च तो ये बढ़ेगा नहीं, बल्कि क्या होगा, इसको न खर्च करने का मतलब यहाँ पे यह है कि यदि हम ज्ञान को नहीं बांटेंगे तो वो हम तक ही सीमित रह जाएगा, मतलब कम हो जाएगा, वह हम तक ही सीमित रहेगा, हम हम तक ही सीमित रहेगा और वो भी हमारा ज्ञान जो है धीरे धीरे कम होता जाएगा। किंतु यदि हम अपने ज्ञान को औरों तक पहुंचाएंगे, दूसरों तक बांटेंगे, औरों को भी अपने ज्ञान जो है दूसरों तक पहुंचाने की कोशिश करेंगे तो हमारा ज्ञान भी और अधिक बढ़ता जाएगा। किंतु यदि हम अपने ज्ञान को अपने तक ही सीमित रखेंगे तो ये ज्ञान क्या होगा, कम होता जाएगा। ठीक है, तो विशेष यहाँ पे आ, हम कवि जो हैं वो कहना चाहते हैं कि ज्ञान बांटने से ही बढ़ता है। यदि आप ज्ञान को बांटोगे तो वो और अधिक बढ़ेगा, लेकिन अपने तक सीमित रखोगे तो उतना ही वो कम होता जाएगा। ठीक है, आखिरी दोहा देखते हैं इसमें हम।
बड़े न हूजे गुनन बिनु बिरद बड़ाई पाए, कहत धतूरे सो कनक गहनों गढ़ियो न जाए। तो इसमें प्रसंग इस तरह से आ जाएगा। ये जो दोहा है, ये जो आपकी बुक है नव भारती, उस पर दिया हुआ है कि ये दोहा vrind जी द्वारा रचित है, बट ये दोहा जो है वो बिहारी जी द्वारा रचित है। ठीक है, तो इस तरह इसलिए आप प्रसंग इस तरह से लिखोगे, प्रस्तुत दोहा या पद्यांश हमारी हिंदी की पाठ्य पुस्तक नव भारती में संकलित niti ke dohe से लिया गया, इसके रचयिता बिहारी जी हैं। ठीक है, संदर्भ में आप लिखोगे कि इस दोहे में कवि ने बताया है कि कोई भी व्यक्ति गुणों के अभाव में बड़ा नहीं बन जाता। मतलब यहाँ पे बताया गया है कि गुणों की महानता को बताया गया है यहाँ पे कि व्यक्ति में यदि गुण नहीं है तो वह महान नहीं हो जाता। तो व्याख्या जो है वो हम इस तरह से लिखेंगे कि व्यक्ति चाहे, मतलब आ, क्या है कि इसमें कवि जो है वो कह रहे हैं कि गुणों के बिना केवल बड़ा नाम रख लेने से कोई भी व्यक्ति महान नहीं बन जाता। जैसे धतूरा एक नशीला पदार्थ है, इसका एक नाम कनक भी होता है, कनक का अर्थ सोना भी होता है, लेकिन इससे गहने नहीं बनाए जा सकते। तो यहाँ पे कवि जो है वो कहना चाहते हैं कि व्यक्ति चाहे जितना बड़ा हो जाए, जितना जितना भी यश प्राप्त कर ले, लेकिन गुणों के बिना वह महान नहीं बन सकता। ठीक है, कि गुणों के अभाव में वह महानता को प्राप्त नहीं कर सकता। तो बिहारी जी इसमें कह रहे हैं कि धतूरे को भी कनक कहा जाता है, लेकिन सोने की तरह उसे गहने नहीं बनाए जा सकते हैं। यहाँ पे कवि जो है वो कहना चाहते हैं कि मनुष्य चाहे जितना भी बड़ा हो जाए, जितना भी यश मान सम्मान प्राप्त कर ले, किंतु यदि उसमें गुणों का अभाव है तो वह महान नहीं बन सकता। तो इसीलिए यहाँ पे कवि कह रहे हैं कि धतूरे को तो कनक भी कहा जाता है, लेकिन सोने की तरह उससे गहने नहीं बनाए जा सकते हैं। तो भाव यहाँ पे आ जाएगा कि आदमी जो है अपने गुणों से महान बनता है, बड़ा नाम रख लेना व्यर्थ है। तो यहाँ पे कवि यही कह रहे हैं, गुणों की महानता को उन्होंने, गुणों के महत्व को उन्होंने बताया हुआ है कि आदमी जो है वो गुणों से, अपने जो गुण है उनसे महान बनता है, ना कि बड़ा नाम रख लेने से। I hope आपको ये जो है ये समझ में आ गया होगा। अगली वीडियो में हम इसके प्रश्न उत्तर और सार पर चर्चा करेंगे। धन्यवाद।